नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PRSU टीम पर अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए आज हम आपको PRSU न्यूज बुलेटिन में एजुकेशन रिलेटेड और जॉब रिलेटेड साथ में रायपूर से संबंधित जानकारी देंगे पहली खबर पंडित रविशंकर शुक्ल विश्व विद्यालय की PhD प्रवेश परीक्षा 2023 के परिणाम में केवल 714 चात्रों में से 140 पास हुए इसमें साथ विशयों में सभी चात्र फेल हो गए जैसे कि Maths, Biotechnology, Botany, Defence Studies, भूगोल, Management और Physical Education 35 विशयों की परीक्षा में 45% या इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले चात्र ही क्वालिफाई हुए दूसरी खबर German Chancellor Fellowship German University से शोध करने का अवसर है जिसमें चुने गए चात्र समाज के विकास में योगदान करते हैं हर साल साथ चात्रों को इस Fellowship का मौका मिलता है जिन्हें जर्मनी में अध्ययन करने का खर्च वहन किया जाता है आवेदन करने की अंतिम तिथी 15 अक्टूबर है तीसरी खबर CLAT के एक्जाम दिसमबर में होने जा रहे हैं और आवेदन 3 नवंबर तक किये जा सकते हैं इस बार CLAT में पहले की तुलना में 120 सवाल होंगे जो स्टूडेंट्स के लिए accessible है यह परीक्षा इंग्लिश को समझने और उसे करने में मदद करेगी और इसका आयोजन 3 दिसमबर को होगा चौथी खबर PSC मुख्य परीक्षा में मार्किंग पर भ्रष्टाचार के बारे में शिकायतें हैं चात्रों के आंसर शीट के मूल्यांकन में गलतियों की ओर इशारा किया गया है उन्हें नंबर देने पर भी सवाल उठ रहे हैं कुछ चात्रों ने नियमों का उलंगन किया है फिर भी उन्हें क्वालिफाई किया गया है चात्रों की शिकायतें प्रधान मंत्री से लेकर राष्ट्रपती तक पहुची है पांचवी खबर शंकराचार्य मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट रायपुर में MBA के चात्र गणपती के प्रबंधन सिलेबस पर पढ़ रहे हैं इंस्टीट्यूट ने गणपती के आधार पर आठ विशयों पर स्पेशल दस दिन के कोर्स की शुरुवात की है चात्रों को गणपती के विभिन गुणों से प्रबंधन का सिखाया जा रहा है जैसे समरपण, सहनशीलता और सहयोग चटवी खबर 36 गण के कॉलेज चात्रों को मिल रही स्कॉलर्शिप राशी में बदलाव नहीं हुआ है 2005 में तै की गई राशी के आधार पर आज भी चात्रों को यूजी और पीजी के लिए मात्र और 250 रुपए मिल रहे हैं इसके बावजूद चात्र और परिजनों का कहना है कि इस राशी से उन्हें बहुत कम मदद मिल रही है जो शिक्षा की तरफ बढ़ने का सपना देख रहे हैं सातवी खबर अक्टूबर में बैंकों में चुट्टियों की भरमार होने वाली है जब कुछ राज्जियों में शनिवार रविवार चुट्टी को मिला कर 16 दिनों की चुट्टी हो सकती है इसका सीधा असर बैंकिंग कारियों पर पैडिडी डेगा इसलिए जरूरी काम तुरंत करवा लेना चाहिए सारवजनिक और क्षेत्रिय अवकाशों के मुताबिक बैंक चुट्टियां मनाएंगे आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी कमेंट में अपनी राय जरूर दें